नमस्कार दोस्तों, कुछ दिनों पहले मैंने एक प्रोजेक्ट कवर किया था एक्ट, जो मेरे विचार से काफ़ी रेवोल्यूशनरी होने वाला था। क्यों? क्योंकि वो शेयर बाजार और क्रिप्टो की ट्रेडिंग को जोड़ने वाला था। उस दिन उसकी पब्लिक सेल शुरू होने वाली थी और आज मैं दोबारा से एक रिमाइंडर डाल रहा हूं क्योंकि उसकी पब्लिक सेल यहां पर खत्म होने वाली है और ऑलरेडी पब्लिक सेल में इतना रुझान दिखा है कि मुझे लगता है कि इसका फ्यूचर ग्रोथ जो है एक्सपोनेंशियल होगा। डिटेल में आपको बताऊंगा कि क्यों ट्रेडिशनल फाइनेंस और क्रिप्टो फाइनेंस को मिलाकर जो एक प्लेटफॉर्म बन रहा है, एक ऐप बन रही है, उसमें ऐसी ऐसी Features हैं कि बहुत सारे लोग दुनिया भर में अपनी एक्सचेंजेस छोड़कर, अपनी डीमैट अकाउंट छोड़कर इस once in for all app के अंदर एंटर करेंगे जैसे ही ये ऐप लॉन्च होती है। तो Features डिटेल में बताऊंगा, मुझे लगता है कि काफ़ी सरप्राइजिंग Features होंगी जो काफ़ी सारी Features आपने ट्रेडिशनल फाइनेंस में सुनी नहीं होंगी। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। वीडियो इंटरेस्टिंग है तो इसलिए वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट दीजिए और साथ ही साथ अगर आप चैनल के सदस्य नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि ये वीडियोस टाइम पर आए। हो सकता है जब तक आप ये वीडियो देखें तब तक पब्लिक सेल खत्म हो जाए, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और नोटिफिकेशन नहीं दबाया। तो बेसिकली जैसे मैंने आपको बताया कि बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड जो है, जो ट्रेडिशनल फाइनेंसिंग यानी कि stock market, mutual fund, S I P, उसकी टेक्निक्स को ये क्रिप्टो से जोड़ रहा है। तो सबसे बड़ी और सबसे आसान चीज़ ये होगी कि आप अपने क्रिप्टोज को शेयर्स के थ्रू स्वैप कर पाएंगे। अगर आप बिटकॉइन के बदले में टेस्ला की का शेयर खरीदना चाहते हैं या एसबीआई के बदले में आप इथेरियम खरीदना चाहते हैं तो आप स्वैप कर पाएंगे। उससे भी इंटरेस्टिंग फीचर है दोस्तों इसमें, वो है फ्रैक्शनल कॉइन बाय। अब फ्रैक्शनल कॉइन बाय क्या होती है कि अगर आपको पूरा बिटकॉइन नहीं खरीदना तो ऑब्वियसली आप थोड़ा बहुत बिटकॉइन खरीद सकते हैं, बट आप ये चीज़ टेस्ला के स्टॉक में नहीं कर सकते हैं। आप <clears throat> 0.2 टेस्ला स्टॉक या 0.1 एसबीआई नहीं खरीद सकते हैं। इसमें जो है आपके पास ये ऑप्शन अवेलेबल रहती है कि आप बड़े स्टॉक्स को फ्रैक्शन में खरीद सकते हैं और फ्रैक्शन में स्वैप भी कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पास zero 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 point zero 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 two bitcoins हैं, उसके बदले में आप जो है ज़ीरो पॉइंट फाइव टेस्ला खरीद सकते हैं। <clears throat> तो ये भी एक काफ़ी अच्छी फीचर है जो मुझे किसी और एक्सचेंज पर नहीं दिखाई दी। आ, मैं Features की बात भी करूंगा, बट टेक्नोलॉजी के ऊपर भी अगर हम फटाफट से गौर फरमाएं तो मुझे लगता है कि एक्ट की टेक्नोलॉजी भी बहुत ज़बरदस्त है। सबसे बड़ी बात यह कि एच ग्राफ यानी कि हेड्रा पर बेस्ड है, तो हेड्रा एक एनर्जी एफिशिएंट ब्लॉकचेन है जो 10,000 ट्रांजैक्शंस पर सेकंड आज की रेट में कर सकती है। फीस जो है point zero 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 one dollars है, यानी कि एक सेंट्स का भी दसवां हिस्सा। तीन से पाँच सेकंड में ट्रांजैक्शन पेनल्टी हो जाती है। तो बाकी जो लेजेंडरी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट प्लेटफॉर्म है यानी कि करदानो और एथेरियम, उनके मुकाबले बहुत ही ज़्यादा स्केलेबल और बहुत ही ज़्यादा फास्ट है ये। तो ये क्योंकि एक स्टॉक एक्सचेंज का काम कर रही है तो इसलिए स्पीड बहुत ज़रूरी है इसके ऊपर बनना, और ये इसका मैं मानता हूँ कि प्लस पॉइंट है। दूसरी चीज़ इसमें मैंने आपको बताया कि आप फ्रैक्शनल ट्रेडिंग कर सकते हैं, वो मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ। उस प्रोडक्ट को ये लोग वेल्थ हब बुला रहे हैं। वेल्थ हब के अंदर फ्रैक्शनल ट्रेडिंग के अलावा भी बहुत सारी <clears throat> Features हैं। सबसे अच्छी फीचर मुझे क्या लगी कि आप जो है अगर एक्सचेंजेस पर प्राइस कंपेयर करना चाहते हैं तो आप प्राइस चूज कर सकते हैं कि जिस एक्सचेंज पे सबसे कम प्राइस है आपको एक्ट वही प्राइस देगा और आप उस एक्सचेंज से लॉक हो जाएंगे। तो यानी ये मल्टी एक्सचेंजेस को ये कंबाइन कर रहे हैं। इंडियन एक्सचेंजेस अभी इस पर मैप्ड नहीं है, <clears throat> पर आप इसमें चूज कर सकते हैं कि आपको किस एक्सचेंज के प्राइस पर खरीदना है और दूसरे किस एक्सचेंज के प्राइस पर बेचना है। ये भी बहुत अच्छा आ, मुझे इसका <clears throat> कॉन्सेप्ट लगा। तीसरा जो है, अगर आप एसआईपी को समझते हैं तो आप बेस में बेसिकली प्रोडक्ट चूज कर सकते हैं कि आप कौन सी एग्रेशन या कौन से लेवल की रिस्क प्रोफाइल बनाना चाहते हैं। तो उसमें क्या है, फ्रैक्शनल ट्रेडिंग के साथ साथ आप बोल सकते हैं कि मुझे हंड्रेड एक्स वाली प्रोफाइल चाहिए, तो उसमें ये उसी हिसाब से रिस्की प्रोडक्ट आपको, रिस्की कॉइन्स आपको असाइन करेंगे। और अगर आप बोलते हैं कि मुझे नहीं सेफ, <coughs> माफ़ कीजिएगा, <coughs> मुझे सेफ इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो उस हिसाब से इनके आ, आ, इनका जो एल्गोरिदम है एआई, वो अपने हिसाब से आपको सेफ कॉइन्स में इन्वेस्ट करके देगा जिसमें लिमिटेड अपसाइड पोटेंशियल होगा। तो जब से 2017 में ये प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है, इस पर डेवलपमेंट चल रही है, बहुत सारा काम चल रहा है, इन्वेस्टमेंट्स रेज हो रही हैं और प्रोजेक्ट जो है वो अर्ली एक्सेस के लिए लाइव भी है। जैसे मैंने आपको बताया इसकी जो प्राइवेट कॉइन की जो सेल है वो अभी ओपन हुई है, बट प्रोजेक्ट जो है, जो ऐप जो है आपके लिए ऐप स्टोर पर इस समय जब हम बात कर रहे हैं तब उपलब्ध है। जो नया कॉइन इसका लॉन्च हो रहा है, जो इसका नेटिव टोकन होगा, वो इसका यूटिलिटी टोकन होगा जो आपको गैस फीस वगैरह पे करने में यूज़ कर सकते हो और आप उसको स्टेक करके रिवॉर्ड भी प्राप्त कर सकते हैं। तो काफ़ी पुराना प्रोजेक्ट है दोस्तों। इसके जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि तीन लेवल के क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड जो भी आप इसको बोले वो देते हैं ये लोग। फ्री में ये देते हैं बेसिकली एक पीवीसी डेबिट कार्ड, जैसा हमारा नॉर्मल डेबिट कार्ड होता है किसी भी बैंक का, और साथ में अगर आप एक सब्सक्रिप्शन लेते हैं बारह डॉलर की, कस्टमर अगर सब्सक्रिप्शन लेता है तो और भी बहुत सारे ऑप्शन जैसे मैंने आपको बताया वेल्थ बॉट का एक्सेस मिलता है, वॉल्ट एक्सेस मिलता है, पे विद एनी एसेट जो मैंने स्वैप की ऑप्शन बताई, और भी बहुत सारे Features मिलते हैं। अब आपके लिए शायद बारह डॉलर ज़्यादा हो, बट जिस मार्केट के लिए ये बना है, यूरोपियन मार्केट और यूएस मार्केट के लिए, उनके लिए ये बारह डॉलर की सब्सक्रिप्शन काफ़ी कम है for the convenience and for the withdrawal limits and for the features that they are giving. Stainless steel का इसमें कार्ड मिलेगा, प्रॉपर पेमेंट कार्ड, और एक महंगा वाला सब्सक्रिप्शन वर्जन भी है जिसको ये लोग एलीट बुला रहे हैं, काफ़ी महंगा है, दो सौ डॉलर यानी कि मोटा मोटा पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ का है, पर उसमें और भी अच्छी Features मिलती है। सबसे बड़ी बात तो ये आपको एक बहुत ही स्मार्ट कार्ड बनाकर दे रहे हैं जो गोल्ड प्लेटेड है, डायमंड स्टडेड है, डायमंड एनक्रस्ड कार्ड है जिसपे आपका नाम एनग्रेव्ड होगा, चौबीस कैरेट गोल्ड की, की प्लेटिंग के साथ बना होगा, और आगे बा, बाकी जो फाइनेंशियल Features है वो आपके सामने है, आप खुद देख सकते हैं। हमारा इंटरेस्ट यहाँ पर इनकी मेंबरशिप लेने में नहीं है, हमारा इंटरेस्ट ये है कि ये एक्सचेंज में वो Features, वो दमखम है कि एक्सचेंज पैसा भी बना सकती है और ये एक्सचेंज का जो नेटिव टोकन है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ से उछाल प्राप्त भी कर सकता है। तो हम इस पर निगाह बनाए रखेंगे। हमें ऐसी एक्सचेंज के नेटिव टोकन्स में इन्वेस्ट करना है जो बहुत ही अर्ली स्टेज पर हो। जैसे मैं हमेशा बात करता हूँ बी एन बी की या वजीर एक्स की, अगर आप उनके लॉन्च टाइम से उनके कॉइन का प्राइस कंपेयर करें तो आज बहुत ज़्यादा आगे प्राइस निकल चुका है, कई मल्टीपल एक्स में उनका प्राइस इस समय ट्रेड कर रहा है। तो इसलिए बेनिफिशियल तभी है जब आप एक बड़ी एक्सचेंज में अर्ली स्टेज पर एक्सेस लें, जैसे हमने लॉट टोकन के बारे में बताया था जिसकी अच्छी परफॉर्मेंस रही है अब तक।
और अगर हम सप्लाई की बात करें तो सप्लाई भी बहुत लिमिटेड है। मुझे वो कॉइन्स बिल्कुल पसंद नहीं है, जैसे आप जानते हैं जिनकी वैल्यू होती है zero point zero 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 one dollar और सब सर्कुलेशन होती है सौ ट्रिलियन। इसमें वैसा नहीं है, वैल्यू भी कम है और सर्कुलेशन भी कम है, तो जो एक हम बोलते हैं नीश या फिर लिमिटेड सप्लाई जो है <clears throat> वो इसमें उपलब्ध है। और अगर हम roadmap की बात करें, as always I am very passionate about going deep into the road map of the projects. तो roadmap अभी तक जो मैंने फॉलो किया ये लोग डिलीवर कर रहे हैं। गोइंग फॉरवर्ड वेल्थ हब का लॉन्च, स्मार्ट क्रिप्टो वॉलेट और 20 प्लस एसेट जो हैं ये ऑलरेडी ये लोग डिलीवर कर चुके हैं। इस समय 20 से ऊपर एसेट्स हैं। एक्सचेंज का लॉन्च भी इस समय हो चुका है जैसे मैंने आपको बताया। अब सेपा ट्रांसफर जो है वो उस पर काम चल रहा है अगले, और, और आपको फॉलो भी करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं पब्लिक ट्रेड पब्लिक लिस्टिंग में इन्वेस्ट करके, और अगर आप थोड़ा सा बोर हो जाते हैं कि अरे प्राइस तो ज़्यादा मूव नहीं किया या आप 100 गुना 200 गुना वेट कर रहे हैं, तो फिर आप इनके roadmap पे नज़र रखिए, उन तारीखों को नोट कीजिए जब ये फीचर लॉन्च करने वाले थे, इनके टेलीग्राम को, इनके ट्विटर को लॉन्च कीजिए और जस्ट इनकी अपडेट्स वगैरह चेक करते रहिए। और जब आपको लगता है कि सही समय है या किसी अपडेट की हाइप ज़्यादा है उनके ट्विटर और टेलीग्राम पे, तो उससे पहले आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगेन ये फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, पर ये एक अच्छी पोटेंशियल एक्सचेंज को सही टाइम पर एक्वायर करने का हमारा एक स्ट्रैटेजी है जो मैं पर्सनली फॉलो कर रहा हूँ। जैसे मैंने आपको बताया था, मैंने जब पिछली वीडियो बनाई थी तब भी मैंने इसमें पाँच हज़ार रुपये लगाए थे, बहुत ही छोटी इन्वेस्टमेंट, क्योंकि मैं आपको हमेशा बोलता हूँ ये रिस्की इन्वेस्टमेंट होती है, मेरे पोर्टफोलियो के सामने ये इन्वेस्टमेंट बहुत कम है। इस समय भी मैं मैं सोच रहा हूँ कि इसकी पब्लिक सेल खत्म होने के बाद प्राइवेट पब्लिक प्राइस क्या होगा कॉइन गेको या जब ये कॉइन मार्केट कैप पे लिस्ट होगा उसके बाद मैं और इन्वेस्टमेंट करूंगा। धन्यवाद दोस्तों पूरी वीडियो देखने के लिए। वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट प्रदान कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आप और क्या देखना पसंद करेंगे। जय हिंद।